नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 11 जो NCERT की पाठ्यपुस्तक है उसके 12वें चैप्टर ऊष्मागतिकी को स्टार्ट करने जा रहे हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि ऊष्मागतिकी होती क्या है, साथ में हम ऊष्मागतिकी में प्रयुक्त होने वाले कुछ महत्वपूर्ण पदों के बारे में आज के इस वीडियो में समझने वाले हैं, जिसमें हम देखेंगे कि ऊष्मागतिक निकाय या तंत्र क्या होते हैं, ऊष्मागतिक चर क्या होंगे, ऊष्मागतिक साम्य होता क्या है, ये कितनी प्रकार के होते हैं, आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं। विद्यार्थियों, यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे के वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हम आपको बता दें कि भौतिकी से रिलेटेड कक्षा 11 और 12 के सभी वीडियोज आपको हमारे YouTube channel पर उपलब्ध हो जाएंगे। साथ में हम आपको हस्तलिखित नोट्स भी प्रोवाइड करवा रहे हैं, जिन्हें आप प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। हम आपको एक व्हाट्सएप नंबर देंगे जहां से आप हस्तलिखित नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ऊष्मागतिकी होती क्या है, Thermodynamics किसे कहा गया है। देखिए, लास्ट चैप्टर में हमने द्रव्यों के जो तापीय गुण है उसमें हमने ताप तथा ऊष्मा दोनों के बारे में ही अध्ययन कर लिया था। हमने लास्ट चैप्टर में देखा था कि ताप, जिसे हम टेम्परेचर कहते हैं, जो ठंडक और गर्माहट के माप को बताता है, और जो ऊष्मा होती है वो एक प्रकार की ऊर्जा होती है जिसे हम ठंडक या गर्माहट का जिसे हम अनुभव करते हैं वही ऊष्मा होती है, और उसका मापन जिस इकाई में किया जाता है उसको हम ताप कहते हैं। क्लियर? ये सब कुछ चीजें हमने लास्ट चैप्टर में देख ली थी। अब देखिए, यहां पर हम परिभाषित करने जा रहे हैं ऊष्मागतिकी को, Thermodynamics को। तो देखिए, ऊष्मागतिकी भौतिक विज्ञान की वह शाखा होती है जिसमें हम ताप और ऊष्मा के बारे में संपूर्ण अध्ययन करते हैं कि ऊष्मा है क्या, ताप क्या है। इसके साथ में ऊष्मा का एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरण, ऊष्मा से रिलेटेड जो नियम कायदे हैं उनका हम ऊष्मागतिकी के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। तो देखिए, डेफिनेशन क्या हो जाएगी इसकी कि भौतिक विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत हम ताप ऊष्मा के बारे में, ऊष्मा के अन्य ऊर्जाओं में रूपांतरण के बारे में, ऊष्मा के नियमों के बारे में अध्ययन करते हैं, ऊष्मागतिकी कहलाती है, Thermodynamics कहलाती है। तो मैं यहां पर सबसे पहले डेफिनेशन पुट कर देता हूं, फिर एक एक करके अगले पदों की ओर बढ़ेंगे। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम परिभाषित कर देते हैं ऊष्मागतिकी को, Thermodynamics को। तो क्या है? भौतिक विज्ञान की वह शाखा, भौतिक विज्ञान की वह शाखा जिसमें ताप व ऊष्मा के बारे में, ताप व ऊष्मा के बारे में, ऊष्मा के नियमों के बारे में हम अध्ययन करेंगे, वह ऊष्मा के अन्य ऊर्जाओं में रूपांतरण के बारे में, ऊष्मा के अन्य ऊर्जाओं में रूपांतरण के बारे में अध्ययन किया जाता है, ऊष्मागतिकी कहलाती है, ऊष्मागतिकी कहलाती है। तो देखिए हाँ, मैं ताप क्या होता है, ऊष्मा क्या होती है, ऊष्मा से रिलेटेड जो नियम कायदे हैं उनके बारे में, ऊष्मा का एक ऊर्जा से अन्य ऊर्जाओं के रूप में जो स्थानांतरण होता है उसके बारे में, भौतिक विज्ञान की जिस शाखा में हम अध्ययन करेंगे उसको हम Thermodynamics कहेंगे, ऊष्मागतिकी कहा जाएगा। क्लियर। अब देखिए इस वीडियो में हम बात करेंगे ऊष्मागतिक तंत्र या ऊष्मागतिक निकाय। तो ऊष्मागतिक तंत्र या निकाय क्या है? तो हम किसी क्षेत्र या आकाश को ऊष्मागतिक रूप से अध्ययन करने के लिए चयनित करते हैं, तो उस तंत्र को, उस क्षेत्र को, उस आकाश को ही हम ऊष्मागतिक निकाय कहते हैं। एक बार फिर से डेफिनेशन सुन लीजिए कि वह आकाश या क्षेत्र जो ऊष्मागतिक अध्ययन के लिए चयन किया जाता है, चयनित किया जाता है, ऊष्मागतिक निकाय या ऊष्मागतिक तंत्र कहलाता है। क्लियर। अगली जो डेफिनेशन है वो हम दे रहे हैं ऊष्मागतिक तंत्र या निकाय। अगला जो हमारा पद है वो है ऊष्मागतिक निकाय। इसे हम तंत्र भी कह सकते हैं। देखिए है क्या, तो देखिए इसकी डेफिनेशन क्या है, ऐसा क्षेत्र या आकाश, ऐसा क्षेत्र या आकाश, हम एक छोटा सा क्षेत्र लेंगे या क्षेत्र बड़ा भी हो सकता है, आकाश हो सकता है, जिसका हम ऊष्मागतिक का ऊष्मागतिक अध्ययन करने के लिए चयन किया जाता है। ऊष्मागतिक अध्ययन करने के लिए चयन किया जाता है, चयन किया जाता है ऊष्मागतिक निकाय या तंत्र कहलाता है, निकाय या तंत्र कहलाता है। देखिए, ऊष्मागतिक निकाय हमने एक क्षेत्र विशेष को माना है, एक छोटे से आकाश को परिबद्ध किया है। तो ऊष्मागतिक निकाय के अंदर परमाणु या जो अणु होते हैं वो निश्चित सीमाओं में परिबद्ध होते हैं। जो हमने चयन कर लिया है कि जैसे मैं यहां पर आपको बता दूं कि ये हमने जैसे कंसीडर कर लिया कि ये हमारे पास में ऊष्मागतिक निकाय है, ये हमारे पास में क्या है, ऊष्मागतिक निकाय। तो ये एक निश्चित सीमाओं में बंधा होगा, ऊष्मागतिक निकाय इसको हम कह रहे हैं। इस निकाय का जो बाहरी क्षेत्र होता है इसको हम कहते हैं परिवेश। इसे हम क्या कहते हैं, प्रवेश कहते हैं। तो निकाय का जो बाहरी हिस्सा है, निकाय को छोड़कर जो शेष चारों ओर का वातावरण होता है उसको हम कहते हैं परिवेश। उसे क्या कहा जाता है, प्रवेश। तो ऊष्मागतिक निकाय के चारों ओर का क्षेत्र या वातावरण प्रवेश कहलाता है, परिपार्श्विक कहलाता है। अब देखिए कि ऊष्मागतिक निकाय के अंदर बहुत सारे अणु हो सकते हैं या परमाणु हो सकते हैं जो कि निश्चित सीमाओं से परिबद्ध होते हैं। जैसे ये वाली हमारे पास में हमने बाउंड्री यहां पर निकाल दी है, तो यहां पर इस बाउंड्री से बाहर नहीं जाएंगे, परमाणु या अणु सारे के सारे इस ऊष्मागतिक निकाय के अंदर ही मौजूद रहने वाले हैं। तो ऊष्मागतिक निकाय क्या होगा कि एक क्षेत्र या आकाश जो हम ऊष्मागतिक रूप से अध्ययन करने के लिए चयन करते हैं ऊष्मागतिक निकाय कहलाता है। क्लियर। अब ऊष्मागतिक निकाय के अंदर बहुत सारी संख्या में अणु या परमाणु विद्यमान होते हैं। ऊष्मागतिक निकाय के चारों ओर का क्षेत्र प्रवेश कहलाता है, परिपार्श्विक कहलाता है। चलिए मैं यहां पर एक लाइन ये भी पुट कर देता हूं कि ऊष्मागतिक निकाय में जो ऊष्मागतिक निकाय होता है उस ऊष्मागतिक निकाय के अंदर हम क्या करते हैं, बहुत सारे बहुत सारे अणु या परमाणु, अणु या परमाणु निश्चित सीमाओं में, निश्चित सीमाओं में घिरे रहते हैं, घिरे रहते हैं। क्लियर? निश्चित सीमाओं के अंदर वो बंधे हुए होंगे। अब देखिए, ऊष्मागतिक निकाय के चारों ओर का क्षेत्र क्या कहलाता है? प्रवेश कहलाता है। इस प्रवेश की भी मैं डेफिनेशन आपके सामने रख देता हूं। प्रवेश, देखिए इसकी डेफिनेशन क्या है। ऊष्मागतिक निकाय के, ऊष्मागतिक निकाय के चारों ओर का क्षेत्र, और का क्षेत्र या वातावरण, या वातावरण प्रवेश कहलाता है। क्या कहलाता है? प्रवेश कहलाता है, प्रवेश कहलाता है। कि ऊष्मागतिक निकाय के चारों ओर का जो क्षेत्र होता है, वातावरण होता है, उसको ही हम क्या कहते हैं? प्रवेश कहते हैं। अब देखो, यहां पर मैं सबसे पहले बात करूंगा कि ऊष्मागतिक निकाय होता क्या है, कितने प्रकार के होते हैं। निकाय की डेफिनेशन हमने दे दी। अब ऊष्मागतिक के जो निकाय हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। देखिए कौन कौन से। पहला जो इसका प्रकार होता है वो है खुला निकाय। खुला निकाय एक ऐसा ऊष्मागतिक निकाय होता है जो प्रवेश के साथ में ऊष्मा तथा द्रव्य दोनों का आदान प्रदान करता हो, तो उस निकाय को हम खुला निकाय कहते हैं। दूसरा जो ऊष्मागतिक निकाय का प्रकार है वो है बंद निकाय। तो ऐसा ऊष्मागतिक निकाय जो प्रवेश के साथ में ऊष्मा का आदान प्रदान तो करता हो लेकिन द्रव्य का आदान प्रदान नहीं करे, तो उस निकाय को हम बंद निकाय कहते हैं। और जो तीसरा और अंतिम जो प्रकार है वो है विलगित निकाय, आइसोलेटेड सिस्टम। तो ऐसा ऊष्मागतिक निकाय जो प्रवेश के साथ में ना तो ऊष्मा का न ही द्रव्य का आदान प्रदान करता हो, ऊष्मागतिक विलगित निकाय कहलाता है। क्लियर? तो ऊष्मागतिक जो निकाय हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होंगे? देखिए तीन प्रकार हैं। कौन कौन से प्रकार हैं वो देख लीजिए। पहला जो प्रकार है वो हमारे पास में है खुला निकाय। पहला प्रकार कौन सा है? खुला निकाय। दूसरा जो प्रकार है वो हमारे पास में है बंद निकाय। और तीसरा जो प्रकार है वो हमारे पास में है विलगित निकाय, विलगित निकाय। ये तीन प्रकार होते हैं। चलिए हम इनको एक एक करके यहां पर इन सब की तीनों की डेफिनेशन देख लेते हैं, समझ भी लेते हैं। अब यहां पर हम देख लेते हैं ऊष्मागतिक निकाय के प्रकार। तीन प्रकार के ऊष्मागतिक निकाय होते हैं। पहला जो प्रकार है वो है खुला निकाय, ओपन सिस्टम। खुला निकाय किसे कहा जाएगा? कि ऐसा आकाश क्षेत्र जो ऊष्मागतिक रूप से अध्ययन करने के लिए चयनित किया जाता है ऊष्मागतिक निकाय कहलाता है। अब उस ऊष्मागतिक निकाय को हम खुला निकाय कब कहेंगे? जब उस निकाय से प्रवेश के साथ में ऊष्मा तथा द्रव्य दोनों का यदि आदान प्रदान होता हो तो उस निकाय को हम खुला निकाय कहेंगे। उस निकाय को क्या कहा जाएगा? खुला निकाय कहा जाएगा। तो देखिए डेफिनेशन क्या है कि ऐसा निकाय जिसमें उष्मा व द्रव्य का प्रवेश के साथ आदान प्रदान हो, कोमा खुला निकाय कहलाता है, खुला निकाय कहलाता है। क्लियर? अब देखिए इसे समझ लीजिए कि जैसे मान लीजिए कि हमारे पास में कोई पात्र है, और इस पात्र के अंदर जैसे मान लीजिए कि बहुत ज्यादा टेम्परेचर वाला कोई लिक्विड भरा हुआ है, तो देखिए ये जो लिक्विड है इसका टेम्परेचर ज्यादा, ये है प्रवेश, ये क्या है? प्रवेश है, और इसे हम कह रहे हैं खुला निकाय। ये क्या है? खुला निकाय। अब देखिए यदि इसमें से ऊष्मा का उत्सर्जन बाहर की ओर हो, इसमें से बाहर क्या निकले? ऊष्मा बाहर निकले, प्रवेश में बाहर निकले, साथ में यहां पर भाप के रूप में भी लिक्विड यदि बाहर निकल रहा हो, द्रव्य का आदान प्रदान हो रहा हो, तो इस निकाय को हम खुला निकाय कहेंगे। इस निकाय को, इस सिस्टम को क्या कहा जाएगा? खुला निकाय कहा जाएगा। क्लियर? देखिए सेकंड पार्ट, बंद निकाय।
दूसरा जो प्रकार है वो कौन सा है? बंद निकाय, क्लोज सिस्टम, कि ऐसा ऊष्मागतिक निकाय, डेफिनेशन सुन लीजिए, ऐसा ऊष्मागतिक निकाय जिसमें, ऐसा ऊष्मागतिक निकाय जिसमें वातावरण और निकाय के मध्य ऊष्मा का आदान प्रदान तो होता हो लेकिन द्रव्य का आदान प्रदान नहीं होता हो, तो उस निकाय को हम बंद निकाय कहेंगे। तो ऐसा ऊष्मागतिक निकाय जिसमें ऊष्मा का प्रवेश के साथ में, ऊष्मा का प्रवेश के साथ में आदान प्रदान हो, आदान प्रदान हो, लेकिन ऊष्मा का तो आदान प्रदान होना चाहिए, लेकिन क्या नहीं होना चाहिए? लेकिन द्रव्य का आदान प्रदान ना हो, प्रवेश के साथ में द्रव्य का आदान प्रदान ना हो, बंद निकाय कहलाता है। बंद निकाय कहलाता है। उस सिस्टम को हम क्या कहेंगे? बंद निकाय कहेंगे। जैसे हमारे पास में कोई सिस्टम है, ये हमने कोई सिस्टम दिखाया है, इसको हम कह रहे हैं बंद निकाय। इसे क्या कहा जा रहा है? बंद निकाय कहा जा रहा है। इसके अंदर कोई मैटर भरा हुआ है, कोई लिक्विड हो सकता है, कोई गैस हो सकती है, ठीक है, इस तरीके से इसमें भरी पड़ी है, ठीक है। अब देखिए ये जो उष्मा है वो तो इसमें से बाहर निकल रही है, उष्मा का तो क्या हो रहा है? उत्सर्जन हो रहा है, उष्मा उत्सर्जित हो रही है। लेकिन द्रव्य का उत्सर्जन यदि नहीं हो रहा हो तो उस निकाय को हम क्या कहेंगे? बंद निकाय कहेंगे, बंद निकाय कहा जाएगा। क्लियर? अब देखिए हम अंतिम जो इसमें निकाय है वो देख लेते हैं। अंतिम जो निकाय है उसको हम विलगित निकाय कहते हैं। क्या कहा जाता है? विलगित निकाय, आइसोलेटेड सिस्टम किसे कहा जाता है? डेफिनेशन समझ लीजिए कि ऐसा ऊष्मागतिक निकाय जिसमें ऊष्मा तथा द्रव्य का प्रवेश के साथ में आदान प्रदान नहीं हो, विलगित निकाय कहलाता है। तो ऐसा निकाय जिसमें ना तो ऊष्मा का ना ही द्रव्य का प्रवेश के साथ में आदान प्रदान हो, ऐसा निकाय जिसमें ना तो उष्मा का होना चाहिए, उष्मा का ना ही द्रव्य का, ना ही द्रव्य का प्रवेश के साथ आदान प्रदान हो, विलगित निकाय कहलाता है। विलगित निकाय कहलाता है। उस सिस्टम को ही हम क्या कहेंगे? विलगित निकाय कहेंगे। कि ऐसा कोई सिस्टम है जिसमें से कोई मैटर इसमें भरा है तो इसमें बाहर का जो प्रवेश है उस प्रवेश के साथ में उष्मा भी और द्रव्य का भी आदान प्रदान नहीं होता है, तो उस निकाय को हम विलगित निकाय कहेंगे। विलगित निकाय के लिए हम देखो एकदम आदर्श विलगित निकाय नहीं हो सकता है, ऐसा कोई निकाय हो नहीं सकता जिसमें निकाय और प्रवेश के साथ में उष्मा का आदान प्रदान बिल्कुल नहीं हो, ऐसा पॉसिबल नहीं है। लेकिन हम कुछ स्थितियों में ऐसा निकाय कंसीडर कर सकते हैं, मान सकते हैं। जैसे हम बात करें थर्मस की, तो उसमें हम थोड़ी देर के लिए, अब अल्प समय की बात करें तो वो एक विलगित निकाय की भांति काम करता है, न तो उष्मा का न ही द्रव्य का प्रवेश के साथ में आदान प्रदान होता है। जबकि यदि मैं बात करूं तो जो थर्मस है एक्चुअल में वो बंद निकाय होता है, क्योंकि उसका प्रवेश के साथ में उष्मा का आदान प्रदान होता है लेकिन द्रव्य का आदान प्रदान नहीं होता, तो उस निकाय को एक्चुअल में हम बंद निकाय कह सकते हैं। और यदि खुले पात्र में यदि हम पानी को गर्म करें तो उसमें से, या खुले चाय को हम यदि रख दें बाहर तो वो एक खुले निकाय की भांति काम करेगी, उसमें से उष्मा का भी उत्सर्जन होगा, साथ में कुछ जो मैटर है कुछ अंश उसका भाप के रूप में प्रवेश में भी चला जाएगा, तो वो एक खुले निकाय की भांति काम करती है। तो ये रहे हैं ऊष्मागतिक निकाय और तीनों की डेफिनेशन। अब हम बात करेंगे यहां पर ऊष्मागतिक चरों की। ऊष्मागतिक चर होते क्या हैं? अब हम आगे बढ़ते हैं, ऊष्मागतिक चर। देखिए ऊष्मागतिक चर होते क्या हैं? चर का मतलब है ऐसी राशियां जो समय के साथ में चेंज होती है, वेरिएबल होती है, तो उनको हम चर राशियां कहते हैं। ऊष्मागतिक चर हम किसे कहेंगे कि हम यदि किसी निकाय में ऊष्मागतिक अध्ययन कर रहे हैं तो उस दौरान जिन राशियों की हमें आवश्यकता पड़ती है, जो राशियां समय के साथ में बदलती है, उनको हम ऊष्मागतिक चर कहते हैं। तो किसी ऊष्मागतिक निकाय का अध्ययन करने के लिए आवश्यक भौतिक राशियां ऊष्मागतिक चर कहलाती है और उनमें ताप है, दाब है, आयतन है, मोलों की संख्या है, एंट्रोपी है, गिब्स ऊर्जा है, आंतरिक ऊर्जा है, ये सब जो भौतिक राशियां हैं ये ऊष्मागतिक चर कहलाती है। इन्हें हम क्या कहेंगे? ऊष्मागतिक चर कहेंगे। ये समय के साथ में बदलती है, इसलिए इन्हें हम ऊष्मागतिक चर कहेंगे। ऊष्मागतिक रूप से अध्ययन करते समय की बातें हैं ये सब कुछ। क्लियर? तो देखिए हम देख लेते हैं यहां पर इसकी डेफिनेशन भी। ऊष्मागतिक चर, ऊष्मागतिक चर। तो देखिए ऊष्मागतिक चर हम किसे कहेंगे कि ऊष्मागतिक निकाय का अध्ययन करने के लिए आवश्यक भौतिक राशियां, ऊष्मागतिक निकाय का अध्ययन करने के लिए, अध्ययन करने के लिए आवश्यक भौतिक राशियां, आवश्यक भौतिक राशियां ऊष्मागतिक चर कहलाती है। ऊष्मागतिक चर कहलाती है। किसी निकाय को अच्छे से अध्ययन करने के लिए कुछ भौतिक राशियों का हम सहारा लेते हैं, उन भौतिक राशियों को ही हम ऊष्मागतिक चर कहते हैं। कौन कौन सी राशियां होती है वो देख लीजिए। ऊष्मागतिक चर कौन कौन से हैं? तो देखिए ताप एक ऊष्मागतिक चर है, दाब एक ऊष्मागतिक चर है, आयतन भी है, एंट्रोपी भी है, मोलों की संख्या भी है, मोलों की संख्या, आंतरिक ऊर्जा, ये सब क्या है? ऊष्मागतिक चर कहलाते हैं। ऊष्मागतिक चर इनको हम कहेंगे। अब देखिए हम बात करेंगे Ushmagatik samy कि हम ऊष्मीय साम्य में ऊष्मागतिक साम्य या ऊष्मीय साम्य होता क्या है। देखिए ऊष्मागतिक साम्य का मतलब है कि यदि कोई निकाय के जो ऊष्मागतिक चर हैं वो यदि समय के रेस्पेक्ट यदि नियत हो जाए तो उस स्थिति को हम ऊष्मागतिक साम्य कहेंगे। उस स्थिति को क्या कहा जाएगा? ऊष्मागतिक साम्य। और ऊष्मागतिक साम्य के अंदर जो निकाय और प्रवेश के मध्य लगने वाले बल हैं वो संतुलन की स्थिति में रहते हैं। इसके साथ में निकाय और प्रवेश के साथ में ऊष्मा का आदान प्रदान नहीं होता है।
इसके अलावा जो निकाय है उसकी रासायनिक संरचना भी समय के साथ में अपरिवर्तित रहती है, रासायनिक संरचना भी समान बनी रहती है। तो उस स्थिति को हम ऊष्मागतिक साम्य कहेंगे। देखो इन चीजों को आप लोग समझ लीजिए, अच्छे से समझ लीजिए क्या है कि ऊष्मागतिक साम्य का अर्थ यह है कि ऐसी स्थिति जिसमें जो ऊष्मागतिक चर हैं, निकाय के ऊष्मागतिक चर जो कि ये हैं ताप, दाब, आयतन, एंट्रोपी, आंतरिक ऊर्जा, ये सब कुछ, यदि ये समय के रेस्पेक्ट नियत हो जाए, यदि इनकी वैल्यू चेंज नहीं हो रही है समय के रेस्पेक्ट, तो उस स्थिति को हम ऊष्मागतिक साम्य कहेंगे। उस स्थिति को क्या कहा जाएगा? ऊष्मागतिक साम्य कहा जाएगा। चलिए ऊष्मागतिक साम्य की मैं डेफिनेशन पुट कर देता हूं, क्या है देखिए ऊष्मागतिक साम्य की डेफिनेशन क्या है। ऊष्मागतिक साम्य, ऊष्मागतिक साम्य क्या है कि ऐसी अवस्था जिसमें ऊष्मागतिक चर समय के साथ नियत बने रहें, ऊष्मागतिक साम्य कहलाता है। ऊष्मागतिक साम्य कहलाता है। क्लियर? अब देखिए कोई भी जो निकाय है वो ऊष्मागतिक साम्य में तभी होगा जब वो निकाय यांत्रिक साम्य में हो, ऊष्मीय साम्य में हो, अर्थात तापीय साम्य में हो और रासायनिक साम्य में। यदि तीनों साम्य अवस्थाएं होती है तब जाकर वो ऊष्मागतिक रूप से साम्य में होगा। चलिए मैं रख देता हूं यहां पर कोई निकाय, या मैं लिख देता हूं किसी निकाय के ऊष्मागतिक साम्य में होने के लिए, किसी निकाय के ऊष्मागतिक साम्य में होने के लिए, साम्य में होने के लिए निकाय का यांत्रिक साम्य, कोमा तापीय साम्य, तापीय साम्य व रासायनिक साम्य में होना जरूरी है, रासायनिक साम्य में होना आवश्यक है। चलिए मैं ऊपर लिख देता हूं, रासायनिक साम्य में होना जरूरी है, आवश्यक है। क्लियर। अब देखिए इन सब को हम एक एक करके तीनों जो साम्य की स्थितियां हैं उनको हम देख लेते हैं कि जो निकाय है वो यांत्रिक साम्य में कब होगा, तापीय साम्य में कब होगा और रासायनिक साम्य में कब होता है। तो देखिए सबसे पहले हम ले लेते हैं यांत्रिक साम्य में। यांत्रिक साम्य में, यांत्रिक साम्य का मतलब है कि निकाय पर कार्यरत जो बल हैं वो यदि संतुलन में है तो उसको हम यांत्रिक साम्य में कहेंगे। तो देखिए ऐसी स्थिति जिसमें निकाय व प्रवेश पर लगने वाले बल के मध्य लगने वाले बल संतुलन में हो, संतुलन में हो, यांत्रिक साम्य में कहलाती है। उस स्थिति को हम क्या कहते हैं? यांत्रिक साम्य की स्थिति कहलाती है। यांत्रिक साम्य की स्थिति कहलाती है, यांत्रिक साम्य की स्थिति कहलाती है। दूसरी जो सिचुएशन होगी, दूसरी जो स्थिति होगी उसको हम कहते हैं तापीय साम्य में। तापीय साम्य में, तापीय साम्य का मतलब क्या है कि यदि तापमान प्रवेश तथा जो निकाय है उसका ताप समान हो या ताप समय के रेस्पेक्ट चेंज नहीं हो तो वो तापीय साम्य में कहलाता है। निकाय का प्रवेश के साथ में, निकाय का ताप प्रवेश के समान होता है, समान हो तो उस स्थिति को हम तापीय साम्य में कहते हैं। समय के रेस्पेक्ट यदि तापमान चेंज नहीं होता है तो उसको हम तापीय साम्य में कहेंगे। रासायनिक साम्य का मतलब क्या है?
रासायनिक साम्य। विद्यार्थियों, रासायनिक साम्य का मतलब है कि जो निकाय है उसकी रासायनिक संरचना समय के रेस्पेक्ट नियत होनी चाहिए, तो उस स्थिति को हम रासायनिक साम्य में कहेंगे। विद्यार्थियों, यदि आप हमारे YouTube channel से हस्तलिखित नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो ये हमारे YouTube channel के WhatsApp number, call नहीं करना है, केवल WhatsApp करना है। यहाँ पर आप मैसेज करके हस्तलिखित नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। एक बार फिर से देख लीजिए, 9460239358। अब देखिए, रासायनिक साम्य कि निकाय की रासायनिक संरचना, निकाय की रासायनिक संरचना यदि समय के रेस्पेक्ट नियत हो, रासायनिक संरचना समय के साथ नियत हो, रासायनिक संरचना नहीं बदलनी चाहिए, तो उस स्थिति को हम रासायनिक साम्य में कहेंगे, रासायनिक साम्य की स्थिति कहलाती है। क्लियर? तो किसी निकाय के ऊष्मागतिक साम्य में होने के लिए उस निकाय का यांत्रिक साम्य, तापीय साम्य और रासायनिक साम्य में होना आवश्यक होता है। क्लियर? यदि ये तीनों ही साम्य की स्थिति होगी तब ही जो निकाय है उसके जो ऊष्मागतिक चर हैं वो समय के रेस्पेक्ट नियत रहेंगे। क्लियर? तो ये था विद्यार्थियों आज का हमारा वीडियो, जिसमें आपने ऊष्मागतिकी होती क्या है, ऊष्मागतिक निकाय, ऊष्मागतिक निकायों के प्रकार, उसके साथ में हमने प्रवेश के बारे में भी देखा, ऊष्मागतिक चर और ऊष्मागतिक साम्य की डेफिनेशन भी यहां पर देखी। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगला जो हमारा वीडियो होगा वो होगा ऊष्मागतिकी का शून्यवां नियम। ऊष्मागतिकी का शून्यवां नियम देखने के लिए अगले वीडियो का वेट कीजिए। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।